बच्चो बहुत स्वागत है आप लोगों का Chemistry Class में मैं हूँ आपका Chemistry Teacher सुनी लिया दो बच्चो जैसे कि आप लोग देख रहे थे ठीक है हम मैं आपके सामने संकुल योगिकों के अध्यन के लिए लगातार आपके सामने हूँ बच्चो संकुल योगिक में आज मैं आपको संक्रन जो टॉपिक है वो आपके सामने लेकर हूँ तो बच्चो बहुत अच्छी से समझेए एक एक जामपल मैं ले लेता हूँ आपके सामने K4 F1 Cn whole number of 6 बच्चो इस compound का जो नाम है सबसे पहले आपको बता दूँ इस compound का नाम मैंने आपको लिखना भी सिखाया था ठीक है यह है potassium potassium hexa sino ferrit और oxidation number हो जाएगा इसका 2 तो बच्चो इस compound का नाम है potassium hexa sino ferrit 2 बच्चो आज में इसमें आपको संक्रण डिस्क्राइब करूंगा तो सबसे पहले क्या करना होता है बच्चो आपको जिस भी compound में संक्रण या hybridization describe करना हो आप सबसे पहले क्या करो उसको ionized करो याने potassium याने जो free metal उसको अलाग कर दो तो आपका जो complex ion बचेगा वो इस तरह से बचेगा cn fe cn whole number of 6 और उस क्यूपर plus minus sorry plus नहीं आएगा minus आएगा तो उस पर हम minus charge जो है वो in build कर देंगे वर्चे ठीक है तो इस तरह से इस तरह से यह minus charge आजएगा अब इस species ionic species को लेकर हम hybridization को describe करेंगे बच्चों को step follow करने जिसमें सबसे पहले आपको क्या करना होता है आपको लिगेंड का निर्माण दिखाना होता है ठीक है तो मैं लिगेंड का आपको निर्माण बता देता हूं बच्चों लिगेंड हमारा cn है तो cn कैसे बना carbon का परमाडुक्रमंग 6 है 2 और 4 nitrogen का परमाडुक्रमंग 7 है 2 और 5 तो 4 और 5 electron को लेकर हम सबसे पहले cn बनाएंगे तो एक carbon एक दो तीन और एक चार electron एक nitrogen ठीक है इसके यह पांच electron तो बच्चों क्या होगा इनके इन एक एक electron के बीच में त्रीबंद स्थापित हो जाएगा जबकि carbon किसी अत्रिक्त से जुड़कर ठीक है उसके electron को अपनी और अकरसि जाएगा ठीक है तो इस तरह से बच्चों यह सबसे पहले cn का निर्माड होता है जिसको हम एक लीगेंड कहते हैं और इस लीगेंड का जो नाम है है ना इस लीगेंड का नाम क्या है बच्चों इसका नाम है sino तो सबसे पहले हमने आपको लीगेंड का निर्माड बताया द 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 और 3D6, बच्चों इस तरह से आप काउंट करेंगे, तो 26 एलेक्टाउन हो जाते हैं, तो 2, 4, 6, 10, 10, 12, 6, 18, 18, 20, 26, बच्चों मैं फाइनली डी ब्लोक के तरह से के वेलेंस चेल की बात करूंगा, तो यह इसका वेलेंस चेल है, 4S2 और 3D6, तो सहियोजी कोश ले लेंगी जल्दी सी, सहियोजी कोश, तो फाइनली बच्चों उसका जो सहियोजी कोश है, वो है, 4 4S2, 3D6, और 4P0, बच्चों अब हमको देखना है, S के पास एक सेल, B के पास पात सेल होते हैं, ठीक है, हमने 11th क्लास में इसको पढ़ रखा हुआ है, जबकि B के पास 3 सेल होते हैं, बच्चों हमको अब्जर्व करना है कि इसके पास 2 ऐलेक्टोन है, तो क्लॉबवाइस, इसके पास 6 हैं, तो पहले सभी में एक-एक, एलेक्टोन की हम फिलिम कर देंगे, इस तरह से, जबकि हमको किवल, खाली कख्षक कितने मिल रहे हैं, 3, बच्चों संक्रन की गटना में हमको अधिक सेली खाली कख्षक प्राप्त करने होते हैं, मातपुन चीज़ देखिए, इसके नाम से आपको पता भी चल रहा है, कि यहाँ पर जो आईरन है, तो वो अपनी प्लस 2 ओक्सिक्रा नवस्था में है, जबकि हमने उदासी नवस्था में अभी उसका एलेक्टोनिक विन्यास प्राप्त किया, सबसे पहले हम इसको प्लस 2 ओक्सिक्रा नवस्था में ले जाएंगे, 4S के 2 electron निकल जाएंगे, 2 electron जब निकल जाएंगे, तो इसका जो नया प्रतिविम प्राप्थ होगा, नया electronic विन्यास वो ऐसा हो जाएगा, देखिए, इसके संयो जी को उसको लिखेंगे, कि यूँ जाएगा 4S 0, एक खंड कोई electron नहीं, उसके बाद होगा 3D, 6, इसके पास 5 खंड होंगे, इस तरह से प्रत्य खंड में पहले एक एक electron की फिलिंग होगी, एक यूगमित, जबकि 4P 0 मिलेगा, जिसके 3 खंड होंगे, 3 कखशक होंगे, और भी उनमें कोई अस्ट्रिक एलेक्ट्रॉन नहीं होगा, तो बचों, हमारे पास अब एक खंड और एफी 26 को, एफी 26 को क्या करेंगे, हुंड के नियम के बिपरीत, है ना, हुंड के नियम के बिपरीत, आयनिक अवस्था में, आयनिक अवस्था में, जो यूगमित, जो आ, यूगमित, एलेक्ट्रॉन है, उन्हें, क्या करेंगे, उन्हें, यूगमित करना होता है, ठीक, तो बच्चों, बहुत अच्छे से समझे, आयनिक 26, 6 को क्या करना, हुंड के नियम के बिपरीत, ठीक है, जो उसमें, यूगमित एलेक्ट्रॉन हैं ने, इस अपसेल म हैं, अब उनको यूगमित करना है, आप देख सकते हैं, विन्यास था, FE26 का, मैं के वलेंस सेल बना देता हूं जल्दी से, वो तह बच्चों, 4S0, 3D6, और 4P0, तो S के पास कोई एलेक्ट्रॉन नहीं था, हम निकाल चुके थे और ये प्लस टू में कनवर्ट हो चुका है, बी के पास 5 सेल है बच्चों, और इस तरह से, उसके पास 1, 2, 3, 4, 5, और 1, 2, 6, जब कि पी के पास कोई भी अत्रिक्ट एलेक्ट्रॉन नहीं है, तो हमने बोला है कि हुंड के नियम के बिपरी, आयनी का बस्था में, अब हमको जो आयुगमित एलेक्ट्रॉन है, उनको कैस हो जाएंगे, युगमित हो जाएंगे, ऐसा करने पर हमको इसका 5 बाश स्टेप भी मिल जाएगा, और F26 जो है, वो हमको कुछ इस तरह से दिखेगा, तब 4S, 0, 3D, 6, और इसके अलावा मिलेगा, बिटा, 4B, 0, तब हमको S के पास किवल 1 घंड, P के पास वही 5 घंड, ठीक इस तरह से हमको दो अत्रिक्त, खाली खंड प्राप्ट हो जाएंगे, तो कुल मिलाके, अत्रिक्त, खाली कप्षकों की संध्या कितनी हो गए, 6 हो गए, तो हमारा सबसे पहले टार्गेट होता है, कि हम CMI में अत्रिक्त, खाली, रिक्त कप्षक उपलब्द कराते हैं, फिर पतर इकांग की ऐलक्टराण युगम होता था, वो अपने एकांग की ऐलक्टराण युगम, CMI को दान कर सकते थे, और वो उनके साथ उपसेसोचेक बंद बना सकते थे, तो जब फिर इसी तरह से बच्चों एक इसको देगा, और यहां पर तीन अलबलब कप्षकों में यह पर एड हो जाएगी इस तरह से यह जो लीगेंड है छे लीगेंड प्रत्य रिक्त कक्षक को अपना-पना अलेक्टॉन क्या करेगा उपलद कराएगा और उनके साथ जुड़ जाएगा और बच्चो इस तरह से जुड़कर हम देखेंगे कि इस तरह से जमिन की बीच में जु इसलिए बच्चो आपको ध्यान दे रहे हैं यहाँ पर क्या हुआ एस का एक और बिटल है, फिक है प्लस ट के तीन और बिटल है और ड के दो अर्विटल है तो इनके सयोजन से जो संक्रण होगा बिटे वो होगा DSP3 और यहाँ पर DSP3 संक्रण होगा और जो संकुल जो योगिक होगा ठीक है तो संकुल योगिक में उसकी जो जामिती समझना मिलेगी वो आपको कैसी मिलेगी बच्चो वो आपको मिलेगी अस्ट फलकी है वो आपको अस्ट फलकी मिलेगी जिसको बनाने के लिए आप कुछ इस तरह से इसको ड्रॉ कर पाएंगे और समझ पाएंगे बीच में आप आईरन को बना दीजिए ठीक है प्रत्रेक सेंटर से इस तरह से आप क्या करेंगे लीगेंड को जोड़ देंगे यहाँ पर एक सीजिएंड यहाँ पर सीजिएंड इस तरह से यह सारे के सारे लीगेंड जो जाएंगे आप प्रैकेट लगा देंगे इसको एक स्क्वेर बनाने के साथ मुनाकात होगी थैंक्यू